समान नागरिक संहिता यानी कि Uniform Civil Code, इसका मतलब होता है कि भारत में रहने वाले हर नागरिक के लिए एक समान कानून होगा, चाहे वह किसी भी धर्म का हो या फिर जाति का हो। और समान नागरिक संहिता लागू होने से सभी धर्मों का एक कानून होगा और शादी, तलाक और जमीन जायदाद के बंटवारे में सभी धर्मों के लिए एक ही कानून लागू होगा। और अभी आप देखते हैं कि क्रिमिनल कानून तो सबके लिए बराबर होता है। अगर आप देखिए कोई किसी की हत्या कर देता है, किसी को कोई चोट पहुंचाता है, तो उस पर एक समान कानून के तहत आप देखते हैं कि क्या चलता है, केस चलता है उस पर। लेकिन आप देखते हैं कि जो सिविल कानून है अलग-अलग धर्मों में अलग-अलग आपको देखने को मिलते हैं, उनको भी एक करने की बात की जा रही है। और कहा जा रहा है कि जब भारत एक है, देश एक है, संविधान एक है, तो कानून भी तो एक होना चाहिए, भेदभाव क्यों रहना चाहिए, अलग-अलग कानून क्यों रहना चाहिए। और जो वर्तमान में आप लोग सत्ता में पार्टी देख रहे हैं ना, केंद्र में भारतीय जनता पार्टी बीजेपी की बात कर रहा हूं, जब से इसकी स्थापना हुई है उसके तीन कोर मुद्दे रहे हैं। एक तो आप देखते हैं कि जम्मू कश्मीर से 370 हटाना, दूसरा था राम जन्मभूमि यानी कि अयोध्या में राम मंदिर का बनना, और तीसरा था समान नागरिक संहिता। और आप देखते हैं कि दो मुद्दे उसके खत्म हो चुके हैं, एक ये मुद्दा बचा हुआ है। तो अब आप देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री इस पर भी बोलना शुरू कर दिए हैं, उनकी पार्टी इस पर भी बोलना शुरू कर दी है। तो आज हम लोग इसके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, खासकर civil service, state PCS, one day exam की, तो इनमें आपसे क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे। और वैसे भी आप लोगों को इसके बारे में एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? होना चाहिए। तो इसमें आज हम लोग देखेंगे कि समान नागरिक संहिता होती क्या है, हमारा संविधान क्या कहता है इसके बारे में, भारत में जो व्यक्तिगत कानून है उन पर भी बात करेंगे, इसकी जो चुनौतियां हैं उन पर भी बात करेंगे, इसके क्या लाभ हो सकते हैं उसे भी देखेंगे, और कुछ महत्वपूर्ण इससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रकरण भी हैं, उन प्रकरणों पर भी हम लोग बात करेंगे। क्या करेंगे? बात करेंगे। और आप देखेंगे अभी हाल ही में आप लोगों ने सुना होगा कि जो विधि आयोग है हमारा, क्या भारत के विधि आयोग ने समान नागरिक संहिता के संबंध में सार्वजनिक मत और प्रस्ताव आमंत्रित किए हैं, सुझाव एक तरह से मांगे हैं। तो इसीलिए आप देखते हैं कि उस समय भी ये चर्चा में आ चुका था। और विधि आयोग की बात करें तो ये पहली बार 1834 में स्थापित हुआ था, गठन हुआ था। भारत का विधि आयोग भारत सरकार के एक आदेश द्वारा स्थापित एक कार्यकारी निकाय है। आयोग का कार्य कानूनी सुधार पर शोध करना और सरकार को सलाह देना, और यह कानूनी विशेषज्ञों से बना। इसकी अध्यक्षता सेवानिवृत्त न्यायाधीश करते हैं। आयोग एक निश्चित कार्यकाल के लिए स्थापित किया जाता है और कानून और न्याय मंत्रालय के एक सलाहकार निकाय के रूप में ये काम करता है। ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें, ठीक है।
और देखिए ये हमारा, हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत देखने को मिलेगा। पड़ोसियों में देखिए तो श्रीलंका हो गया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये नेपाल है, ऊपर चाइना है, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार आपको देखने को मिलेगा। तो आप देखिए समान नागरिक संहिता का उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 44 को आप लोग पढ़िए। आप लोग राज्य के नीति निदेशक तत्व पढ़ते हैं ना आप लोग, उसी में आप लोगों को डीपीएसपी में का अंग है और आर्टिकल 44 के तहत, ठीक है। और आप देखते हैं कि अनुच्छेद 44 में कहा गया है कि राज्य भारत के समस्त राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त कराने का प्रयास करेगा। यानी कि आपकी राज्य क्या करेंगे, सब नागरिक नागरिकों के लिए, सभी नागरिकों के लिए एक कानून समान सिविल संहिता प्राप्त करने का प्रयास करेगा। और जो आप देखते हैं गोवा, आप लोग देखते हैं ना, वहां ये लागू हुई है, तो ऐसा कुछ आप देखते हैं कि वहां बवाल भी नहीं हुआ है, कोई समुदाय कोई धर्म उसका विरोध भी नहीं करता है वहां। एक तो क्या है कि आप देखिए इस कानून के बारे में अपनी अपनी गलत फहमियां हैं, भ्रांतियां हैं। ये निदेशक तत्व कानूनी रूप से परिवर्तनीय नहीं होते हैं, लेकिन नीति निर्माण में राज्य का मार्गदर्शन जरूर करते हैं। और देखिए नीति निर्देशक सिद्धांत के बारे में आप लोग जानते हैं डीपीएसपी के बारे में कि अगर इन्हें लागू नहीं किया जाता है तो आप देखते हैं कोई कोर्ट नहीं जा सकता है, कोर्ट इस पर कुछ नहीं कर सकता है। अगर आप देखते हैं कि मौलिक अधिकारों का हनन होता है, आपके मौलिक अधिकारों का की रक्षा नहीं हो रही है, तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट चले जाते हैं, हाई कोर्ट चले जाते हैं। हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट वहां हस्तक्षेप करता है, आपके अधिकारों की रक्षा करता है। लेकिन नीति निर्देशक तथ्य हैं जो वो राज्यों पर निर्भर करते हैं, अगर वो देना चाहें तो दे सकती हैं और नहीं देना चाहें तो नहीं दें। UCC का कुछ लोगों द्वारा राष्ट्रीय अखंडता और लैंगिक न्याय को बढ़ावा देने के एक तरीके के रूप में समर्थन किया जाता है। तो आप देखेंगे कि कुछ लोगों द्वारा इसे धार्मिक स्वतंत्रता और विविधता के लिए खतरा बताकर इसका विरोध भी किया जाता है। अब आप देखिए महिलाओं के साथ क्यों भेदभाव होना चाहिए, उसके लिए आप देखते हैं कि इसके पक्ष में भी ये लोग हैं। भारत में गोवा एकमात्र ऐसा राज्य है जहां समान नागरिक संहिता लागू है और वर्ष 1961 में पुर्तगाली शासन ने स्वतंत्रता के बाद गोवा ने अपने सामान्य पारिवारिक कानून को बनाए रखा और जिसे गोवा नागरिक संहिता, गोवा सिविल कोड के रूप में आप लोग जानते हैं। शेष भारत में धार्मिक या सामुदायिक पहचान के आधार पर विभिन्न पर्सनल लॉज का पालन किया जाता है। अभी भी पर्सनल लॉ आप लोग देखते हैं। भारत में अगर हम लोग व्यक्तिगत कानूनों की बात करें तो वर्तमान में न केवल मुस्लिम बल्कि हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख, पारसी और यहूदी भी अपने पर्सनल लॉ द्वारा शासित होते हैं और व्यक्तिगत कानून धार्मिक पहचान के आधार पर निर्धारित होते हैं। संशोधित हिंदू पर्सनल लॉ में अभी भी कुछ पारंपरिक प्रथाएं शामिल हैं और अंतर तब उत्पन्न होते हैं जब हिंदू और मुस्लिम विशेष विवाह अधिनियम के तहत विवाह करते हैं, जहां हिंदू अब भी हिंदू पर्सनल लॉ द्वारा शासित होते रहते हैं लेकिन मुस्लिम नहीं। तो ये भी आप देखेंगे।
और UCC को लागू करने की राय में चुनौतियां क्या हैं, यानी कि आप देखिए समान नागरिक संहिता को लागू करने की राय में क्या कठिनाइयां हैं, क्या परेशानियां हैं। तो आप देखिए विविध व्यक्तिगत कानूनों कानून और पारंपरिक प्रथाएं। तो भारत विविध धर्मों, संस्कृतियों, परंपराओं का देश है। आप देखते हैं कि यहाँ आप लोगों को जैन देखने को मिल जाएंगे, बुद्ध, हिंदू, सिख, ईसाई, मुस्लिम आपको देखने को मिल जाएंगे। बहुत सारे समुदाय देखने को मिलती हैं, जातियां में बटे हुए हैं, भाषाएं बोलने वाले मिल जाएंगे। विविधताओं से भरा हुआ देश है हमारा। और प्रत्येक समुदाय के अपने व्यक्तिगत कानून और रीति रिवाज भी हैं जो उनके नागरिक मामलों को नियंत्रित करते हैं। ये कानून और प्रथाएं विभिन्न क्षेत्रों, संप्रदायों और समूह समूहों में व्यापक रूप से भिन्न भिन्न आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ऐसी विविधता के बीच एक समान आधार और एकरूपता पा सकना अत्यंत कठिन एवं जटिल है। इसके अलावा कई व्यक्तिगत कानून संहिताबद्ध या प्रलेखित नहीं है, बल्कि मौखिक या फिर लिखित स्रोतों पर आधारित हैं, जो प्रायः आप देखते हैं अस्पष्ट या फिर विरुद्धाभासी होते हैं। धार्मिक और अल्पसंख्यक समूहों की ओर से प्रतिरोध इसका किया जाता है। कई धार्मिक और अल्पसंख्यक समूह UCC को अपनी धार्मिक स्वतंत्रता और सांस्कृतिक स्वायत्तता के उल्लंघन के रूप में भी देखते हैं। उन्हें डर है कि समान नागरिक संहिता एक बहुसंख्यकवादी या फिर समरूप कानून लागू करेगी और उसकी पहचान और विविधता की उपेक्षा करेगी। और ये तर्क भी देते हैं, ये लोग क्या कहते हैं कि UCC अनुच्छेद 25 के तहत प्राप्त उनके संवैधानिक अधिकारों का उल्लंघन करेगी और अनुच्छेद 25 में अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मान्य आचरण और प्रचरण प्रचार करने की स्वतंत्रता की बात की गई है। जो धार्मिक स्वतंत्रता का कानून अधिकार है ना, आर्टिकल 25, उसी की बात हो रही है। फिर आप देखते हैं कि राजनीतिक इच्छा शक्ति और सर्वसम्मति का अभाव। आप देखते हैं कि चाहे देखिए अभी जो वर्तमान में सत्ता में केंद्र में जो पार्टी है उसकी बात कर लीजिए, चाहे पहले जो भी पार्टी सत्ता में रही है, उनका एक नियम सा रहता है कि जो कानून आप देखिए उनके लिए अच्छे लगेंगे। अभी बीजेपी के लिए अच्छे लग रहे हैं, वो आप देखिए उस समय जब वो विपक्ष में थी तब उसे बुरे लगते थे। जैसे आप मान लीजिए जीएसटी की बात कर लीजिए, आप देखते हैं कि बीजेपी बड़ा विरोध करती थी कांग्रेस जब ला रही थी, लेकिन बीजेपी लाई है और कांग्रेस को उसका विरोध कर रही थी। ठीक है, तो UCC को लाने और उसे लागू करने के संबंध में सरकार, विधायिका, न्यायपालिका और नागरिक समाज के बीच राजनीतिक इच्छा शक्ति एवं सर्वसम्मति की कमी है। ऐसी भी आशंकाएं व्यक्त की गई हैं कि UCC समाज में सांप्रदायिक तनाव और संघर्षों को भड़का सकती है। और अभी जो भी कानून आएंगे, स्वाभाविक सी बात है कि जो विपक्ष में बैठे हुए हैं वो विरोध करेंगे, चाहे वो सही हो या गलत हो, उन्हें विरोध करना है तो करना है। ये आप देखें व्यवहारिक कठिनाइयां और जटिलताएं। UCC को लागू करने के लिए भारत में पिछले विभिन्न पर्सनल लॉज और प्रथाओं का मसौदा तैयार करने, उन्हें संहिताबद्ध करने, उनके बीच सामंजस्य लाने और उन्हें तर्कसंगत बनाने की व्यापक कवायद की आवश्यकता होगी। और इसके लिए धार्मिक नेताओं, कानूनी विशेषज्ञों, महिला संगठनों आदि सहित विभिन्न हितधारकों के व्यापक परामर्श और भागीदारी भागीदारी की आवश्यकता होगी। और लोगों द्वारा UCC के अनुपालन और स्वीकृति को सुनिश्चित करने के लिए प्रावधान, प्रवर्तन एवं जागरूकता के एक सुदृढ़ तंत्र की भी आवश्यकता होगी। जागरूकता बहुत बड़ी चीज होती है।
और अगर हम लोग UCC के आप देखते हैं कि लाभ की बात करें तो इसमें आप देखते हैं राष्ट्रीय एकता और धर्मनिरपेक्षता। समान नागरिक संहिता सभी नागरिकों के बीच एक समान पहचान, अपनेपन की भावना पैदा करके राष्ट्रीय एकता और धर्मनिरपेक्षता को बढ़ावा देगी। क्या करेगी? बढ़ावा देगी। और इससे विभिन्न पर्सनल लॉज के कारण उत्पन्न होने वाली सांप्रदायिक एवं पंथ संबंधी विवादों में भी कमी आएगी। और यह सभी के लिए समानता, बंधुता और गरिमा के संवैधानिक मूल्यों को भी संतुष्ट करेगी। और आप देखते हैं कि लैंगिक न्याय और समानता, ये समान नागरिक संहिता विभिन्न पर्सनल लॉज के अंतर्गत महिलाओं के साथ होने वाले भेदभाव उत्पीड़न को दूर करके लैंगिक न्याय एवं समानता सुनिश्चित करेगी। और यह आप देखिए विवाह हो, तलाक हो, उत्तराधिकार हो, गोद लेने, भरण पोषण आदि मामलों में महिलाओं को समान अधिकार और दर्जा प्रदान करेंगे। और कहते हैं कि UCC से सबसे ज्यादा किसी को अगर फायदा होगा तो वो महिलाओं को होगा। यह महिलाओं को उन पितृसत्तात्मक और पितृगामी प्रथाओं को चुनौती देने के लिए भी सशक्त बनाएगी जो उनके मूल अधिकारों का उल्लंघन करते हैं। और कानूनी प्रणाली का सरलीकरण, युक्तिकरण, तो समान नागरिक संहिता विभिन्न पर्सनल लॉज की जटिलताओं और विरोधाभासों को दूर करके कानूनी प्रणाली को सरल और युक्ति संगत बनाएगी। यह विभिन्न पर्सनल लॉज के कारण उत्पन्न होने वाली विसंगतियों, खामियों को दूर करने और करके नागरिक और आपराधिक कानूनों में सामंजस्य स्थापित करेगी। यह कानून को आम लोगों के लिए अधिक सुलभ और समझने योग्य भी बनाएगी। और आप देखिए पुरानी एवं पितिगामी प्रथाओं का आधुनिकीकरण और सुधार। समान नागरिक संहिता कुछ पर्सनल लॉज में पिछली पुरानी और पितिगामी प्रथाओं का आधुनिकीकरण और इसमें सुधार करेगी। अब आप सोचिए कि इतिहास आप लोगों ने पढ़ा होगा, सती प्रथा, और आप देखिए बाल विवाह बड़े अच्छे माने जाते थे। उस समय हमारे धर्मगुरु इसका अगर इन्हें हटाने की बात होती तो क्या करते थे, विरोध करते थे। आज आप लोग सोच के देखिए, आप सोचेंगे कितनी घटिया चीजें थी, घटनीय प्रथाएं थी, बहुत बुरी प्रथाएं थी और अच्छी खत्म हो गई। और यह उन प्रथाओं को समाप्त कर देगी जो भारत के संविधान में निहित मानव अधिकारों और मूल्यों के विरुद्ध हैं, जैसे तीन तलाक, बहुविवाह, बाल विवाह आदि। और आप देखेंगे यही मुस्लिमों को यही कह के आप देखते हैं कि उन्हें बताया जाता है कि तुम्हारे दो से ज़्यादा तुम शादी करते हुए एक से ज़्यादा दो तीन वो बंद हो जाएगी, इसलिए वो तुम्हारे खिलाफ है। आप देखिए हिंदुओं में भी करते हैं लोग, दो से ज़्यादा शादियां करते हैं, दो या दो से ज़्यादा। आप देखते हैं हिंदुओं में भी बाल विवाह होते हैं। आप देखते हैं कि तलाक यानी कि डिवोर्स आप देखते हैं कि हिंदुओं में भी होते हैं, सबके लिए बराबर रहेगा, लेकिन वो एक तरह से बड़ा चढ़ा के बता दिया जाता है। यह बदलती सामाजिक वास्तविकता और लोगों की आकांक्षाओं को भी समायोजित करेगी। और UCC से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रकरण भी हैं। ये केस आप लोगों को जरूर याद रखना है, जब भी आंसर राइटिंग कर रहे हैं आप लोग कहीं कुछ लिख रहे हो तो इनका उल्लेख कर सकते हो आप। तो साहेब बानो बेगम बनाम मोहम्मद अहमद खान, ये 1985 का केस है। सर्वोच्च न्यायालय ने मुस्लिम महिला के लिए इद्दत अवधि की समाप्ति के बाद भी आपराधिक प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के तहत अपने पति से भरण पोषण का दावा करने की अधिकार की पुष्टि की। और न्यायालय ने माना कि समान नागरिक संहिता विचारधाराओं पर आधारित विरोधाभासों को दूर करने में मदद करेगी। और सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो आप देखते हैं कि हमारी सर्वोच्च अदालत है। संविधान के अनुच्छेद 124 को आप लोग पढ़िए, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात की गई है और इसकी स्थापना 28 जनवरी 1950 में हुई थी। इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। एक आप देखते हैं कि सर, सरला मुदगल बनाम भारत संघ उन्नीस सौ पंचानवे का सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि एक हिंदू पति अपनी पहली शादी को समाप्त किए बिना इस्लाम धर्म अपनाकर दूसरी शादी महिला से विवाह नहीं कर सकता। और इस मामले में भी कहा गया कि UCC इस तरह के धोखाधड़ी, पूर्ण धर्मांतर और द्वि विवाह की घटनाओं पर रोक लगाएगी। एक आप देखते हैं कि सायरा बानो सायरा बानो बनाम भारत संघ 2017 का सर्वोच्च न्यायालय ने तीन तलाक की प्रथा को संविधान असंवैधानिक और मुस्लिम महिलाओं की गरिमा एवं समानता का उल्लंघन करार दिया। और इस, इसने यह अनुशंसा की कि संसद को मुस्लिम विवाह और तलाक को विनियमित करने के लिए एक कानून का निर्माण करना चाहिए। और आप देखते हैं कि अब तीन तलाक जो प्रथा है उसे खत्म कर दिया गया, कानूनी प्रावधान ला दिए गए उसके तहत। तो यही सब बात होती रहती है। और इतना मुझे लगता है कि एक सामान्य जानकारी आप लोगों के पास जरूर होनी चाहिए इसके बारे में, क्योंकि कई बार क्वेश्चंस आपसे पूछ लेगा और जब इतना चर्चा में है तो आप देखते हैं कि जरूर पूछा जाएगा, इसमें भी कोई आप देखते हैं कि परेशानी नहीं होना चाहिए। चलिए, और किसी टॉपिक के बारे में अगर जानने की दिलचस्पी हुआ करे तो आप लोग बता सकते हैं, ठीक है।